हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में Speed Maths की क्लास है, तो देखते हैं क्या सवाल हैं। पूरी वीडियो देखिएगा आप। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए इसमें दो सौ छप्पन को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन लिख सकते हैं। सिक्सटीन का मतलब क्या होता है, टू की पावर फोर, और ये टू की पावर फोर, तो कुल मिलाकर कितना हो गया, टू की पावर एट। ध्यान रखना है मल्टीप्लाई में हमेशा पावर ऐड होती हैं। तो हमें एक चीज़ मिल गई, दो सौ छप्पन की जगह हमें लिखना है टू की पावर एट। ये है टू की पावर माइनस फाइव, तो हम उसको माइनस कर देंगे क्योंकि बेस टू और टू दोनों बराबर हैं। Multiply by x equals to पच्चीस से ये जाएगा दो बार, ये आएगा चार इंटू सेवेंटी फाइव, ये आ गया दो की घात तीन, दो की घात तीन कितना होता है आठ, तो ये हो गया eight x equals to four into seventy five. Four से ये टू बार कैंसिल हो गया, एक्स की एक्स कितना आएगा seventy five by two, thirty seven point five. ये एक्स की वैल्यू आएगी thirty seven point five. Next question, साढ़े चार सौ परसेंट ऑफ एक्स कैसे करेंगे इसको, देखिए वैसे तो इसको साढ़े चार सौ बटे हंड्रेड लिखेंगे, एक्स लिखेंगे, डिवाइड बाई वन नाइन्टी है, प्लस में साढ़े तीन सौ बटे सौ है, मल्टीप्लाई में दो सौ बटे सत्तर है, बराबर में बीस है। अगर इसको एक्सपेंड करेंगे तो इस तरीके से लिखेंगे, हालांकि ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है एग्ज़ाम में। देखिए ये जाएगा पाँच बार, ये जाएगा बीस बार, यानी इधर आया है एक बटा बीस प्लस ये जाएगा पाँच बार, ये जाएगा दो बार, तो यहाँ एक्स बटा बीस प्लस दस बराबर बीस, एक्स बटा बीस बराबर कितना आया, दस इधर जाके माइनस हुआ दस, तो एक्स बराबर आएगा ये दो सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब मैं अगर इसको अपने तरीके से करूंगा तो ये दिक्कत हो जाएगी। देखिए मैं तो ऐसे करूंगा, पच्चीस चौका सौ है, यानी इसकी वैल्यू एक है। आपको भी ऐसे ही करना है, लेकिन यहाँ पूरे सीक्वेंस में मेथड से करूँगा। देखिए ये हो जाएगा पच्चीस बटे एक हज़ार मल्टीप्लाई बाई चालीस हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा पैंतालीस बटे एक हज़ार मल्टीप्लाई बाई अस्सी हो जाएगा, इक्वल्स टू ये हो जाएगा टेन एक्स अपॉन हंड्रेड। यहाँ से देखिए हंड्रेड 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 बाहर निकल गए, एक जीरो से ये जीरो कटेगा, एक जीरो से ये एक जीरो ये कटेगा। यहाँ पच्चीस चौका सौ आएगा, प्लस आठ पंचे चालीस, आठ चौक बत्तीस, चार छत्तीस आएगा, इक्वल्स टू आएगा टेन एक्स। ये हो गया छियालीस, चार सौ साठ और दस एक्स, तो यहाँ से एक्स कितना आ गया फोर्टी सिक्स। अब करने के इसके बहुत सारे तरीके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन number series का है, मिसिंग number series है। देखिए क्या कैसे होगा ये। यहाँ अंतर है एक का, आगे अंतर है आठ का, फिर आगे कितने का अंतर है सात और दो, सत्ताईस का। आगे कितने का अंतर दिख रहा है आपको? आगे अंतर दिख रहा है चार चौंसठ का। यहाँ से क्या चीज़ आपको दिखी? ये एक की क्यूब है, ये दो की क्यूब है, ये तीन की क्यूब है, ये चार की क्यूब है, आगे पाँच की क्यूब, यानी कि आगे आएगा तो एक सौ पच्चीस। लेकिन यहाँ बात गौर करने वाली ये है, पहले माइनस हुआ है, फिर प्लस हुआ है, फिर माइनस हुआ है, फिर प्लस हुआ है, अब माइनस होगा, यानी कि 125 में 125 माइनस होगा, तो ये क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह आएगा जीरो। मिसिंग number series, इसमें देखिए क्या बोला गया है। ये तो सिंपल है, इस देखते ही कर लेनी चाहिए आपको पाँच सेकंड के अंदर। देखिए multiply two, multiply two, multiply two, next multiply two, तो छप्पन दूनी एक सौ बारह होता है, ग्यारह सौ बीस आएगा। अगर इसका हम डबल करते हैं तो बाईस सौ चालीस मिलना चाहिए, जो कि मिल रहा है, यानी सही है। आंसर आएगा ग्यारह सौ बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन करिए। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे तो ये आएगा चार, नौ दो ग्यारह, नौ तीन बारह, एक तेरह और दो, इसमें से एक हज़ार नवासी माइनस करना है। ये आएगा पाँच, ये आएगा दो, ये आएगा दो, ये आएगा एक, यानी कि बारह सौ पच्चीस आया है इस तरफ, बराबर में चल रहा है पाँच एक्स। अच्छा यहाँ माइनस क्या होगा? माइनस होगा ये पूरा टर्म, यानी कि ये कितना है, ये है एक सौ साठ प्लस दस सत्तर, एक सौ सत्तर यहाँ से माइनस करना है आपको, तो ये आएगा पाँच, पाँच और दस बराबर पाँच एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी टू वन वन, दो सौ ग्यारह आएगी एक्स की वैल्यू। आगे क्वेश्चन है आपके सामने Quadratic Equation का। सबसे पहले साइन आपको पता होनी चाहिए, माइनस प्लस है तो ये प्लस प्लस बनेंगे, बाई में प्लस माइनस है तो ये माइनस प्लस बनेगा। एक सौ चौबीस के फैक्टर करते हैं सबसे पहले। एक सौ चौबीस कैसे लिखेंगे, सबसे पहले चार कॉमन लेते हैं हम, तो ये थर्टी वन आएगा। अब थर्टी वन आप जानते हैं ये होता है प्राइम नंबर, किसी से कटेगा तो है नहीं, यानी डायरेक्ट फैक्टर बने इकतीस और चार, इकतीस और चार। बाई के फैक्टर निकालते हैं एक सौ तीस, एक सौ तीस के फैक्टर करने हैं, घटाने पर हमें इक्कीस चाहिए, तो इसको हम लिखेंगे तेरह और पाँच गुणा दो यानी दस, अब देखिए छब्बीस में पाँच माइनस करेंगे तो हमें इक्कीस मिलेगा। छब्बीस और पाँच इसके फैक्टर बनेंगे। कंपेयर करते हैं तो इकतीस जो है प्लस का है वो बाई के दोनों से बड़ा है। चार एक्स का जो है वो बाई के पाँच से छोटा है, यानी एक बार ग्रेटर है एक बार लेस है। आंसर इसका बनेगा सी एन डी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने Wrong number series का। यहाँ देखिए डिफरेंस एक का दिख रहा है, यहाँ देखिए डिफरेंस चार का दिख रहा है, यहाँ डिफरेंस देखते हैं तो सत्ताईस का दिख रहा है। यहाँ पर देखिए अंतर दिख रहा है सिक्सटीन का। अगला देखिए कितना अंतर दिख रहा है, तीन दो एक, एक सौ तेईस। कोई पैटर्न यहाँ पर आपको समझ में आया? देखिए आ रहा होगा। ये एक की क्यूब है अगर तो ये दो का स्क्वायर है, ये तीन की क्यूब है अगर तो ये चार का स्क्वायर है। इसका मतलब है अगला पाँच की क्यूब यानी एक सौ पच्चीस होना चाहिए था। अगर ये एक सौ तेईस गलत है तो ये एक सौ इकसठ की वजह से गलत है, क्योंकि अगर दो सौ चौरासी होता तो ये फिर सोलह भी नहीं आता। इसका मतलब यहाँ पर रॉन्ग टर्म क्या है, डब्ल्यू टी, डब्ल्यू टी मतलब रॉन्ग टर्म, ये है एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ नहीं होना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं। अर्थमेटिक का क्वेश्चन आया आपके सामने, इसको करिए। बोला गया है तीन कंटेनर हैं, इक्वल कैपेसिटी के हैं, ध्यान रखने वाली बात है इक्वल हैं। कोई ए है पहले तो उसके अंदर वाटर और स्पिरिट का रेशियो है चार ग्यारह, वाटर और स्पिरिट चार और ग्यारह। कोई बी कंटेनर है उसके अंदर तीन और सात का है, तीन और सात का है, और कोई सी कंटेनर है उसके अंदर दो अनुपात तीन का है। आगे बोला है इन सबको आपस में मिला दिया, तो हमें ये बताना है कि मिलाने के बाद उस मिक्सचर में वाटर और स्पिरिट का रेशियो क्या हो जाएगा। देखिए सबसे ऊपर लाइन बोली गई थी इक्वल कैपेसिटी, यहाँ पर देखिए कितना हो रहा है, ग्यारह चार पंद्रह होता है, यहाँ पर सात तीन दस होता है, यहाँ पर पाँच होता है। ये तो इक्वल नहीं है, ये सारे अलग अलग हैं, यानी पंद्रह दस और पाँच का एलसीएम क्या बनेगा, तीस। तीस बनाने के लिए यहाँ दो से मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ तीन से मल्टीप्लाई करना होगा और यहाँ छः से मल्टीप्लाई करना होगा। चलिए अब आगे लिखते हैं इसको। दो से करेंगे तो ये रेशियो बनेगा आठ और बाईस का, तीन से करेंगे तो यहाँ तीन और इक्कीस का, छः से करेंगे तो यहाँ बनेगा बारह और अठारह का। अब देखिए सारी वैल्यू तीस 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 हो गई हैं तीनों कंटेनर की।
अब बस इनको मिला दीजिए, मिलाने का मतलब है इनको ऐड करते हैं। तो बारह आठ बीस और उनतीस अठारह बाईस चालीस साठ एक इकसठ, इकसठ आ जाएगा। यानी कि जो रेशियो आया है वाटर एंड स्पिरिट का फाइनल रेशियो वो आया है twenty nine ratio sixty one. यही इसका आंसर बनेगा। आगे अभी और भी वीडियो आएंगी, चैनल के साथ ज़रूर बने रहें, प्लेलिस्ट बनी हुई है। ध्यान रखें अपना, पढ़ाई करते रहें। बाय।